जिस भी आप उदाहरण के साथ जिस भी शब्द के साथ आप नारी को जोड़ना चाहें आप जोड़ सकते हैं लेकिन ये विडंबना ही है कि जिस नारी का पर्याय सीधा शक्ति को समझा जाता है उसके सशक्ति करण के लिए अंतराश्ट्रिय महिला दिवस का आयोजन होता है भारतिय वायू सेना के जिस बेस पर हम यहाँ पर मौझूद है और जहाँ पर आप ये शक्तिशाली विमान हमारे पीछे देख रहे हैं उससे ज्यादा शक्ति इन सभी चेहरों इन सभी शक्सतों के साथ जुड़ी हुई है प्लीज आईए माम वायू सेना के बात करते हैं तो लोगों के जहन में आता है पाइलेट और इसलिए लगता है अगर कोई फाइटर पाइलेट उड़ा रहा है उड़ा रही है और स्पेशल हो जाता है लेकिन आपको बताएं कि ये रातों रात नहीं होता है इसके पीछे एक बहुत लंबी कहा नहीं होती है और इसलिए इतने विस्तरत महमान आज हमारे साथ हैं जिनकी अपनी-अपनी कहानिया इतनी ऐसी होंगी लेकिन फिर भी अगर मैं इजाज़त के साथ सबके मैं यंगेस्ट मेंबर से ही शुरू करती हूँ पूरा देश सोच रहा है कि आपने ये क्या कमाल कर डाला है आपको एसास हो रहा है कि आपने कमाल किया है वेल मैं ये कहूंगे कि ये सिर्फ मेरा चीवमेंट नहीं है पच्छे साल होने वाले हैं इंडियन एफोस में विमन आफिस को इंड़क्ट हुए इन सब ने बहुत ही महनत करी है, अपने छेतर में बहुत ही अच्छा काम करा है इसे कार्ण मुझे आज ही मौका मिल पाया कि मैं एक फाइटर जट को अड़ा सकूँ So I thank all of them for this thing और बोलने में क्या घजब की maturity है माम? हम 25 साल की बात कर रही है, 24 साल की service आपकी हो गई है जर्नी शुरू हुई, बहुत अच्छी जर्नी शुरू हुई एक बहुत bold step भरती वायुसेना ने लिया और बाकी दोनों सेनाओं को ये रास्ता दिखाया कि महलाओं को उसमें आप इंडक्ट करें और 25 साल में जो तरक्की हुई है, जो हम शुरू हुए थे, जो खाली मुठी भर थे और कुछ ब्रांचेज में थे, उनसे हम आगे बढ़कर आज भरती वायुसेना के सारी ब्रांचेज में महला officers हैं और इतना ही नहीं, तीनों services में से मिला लें तो highest percentage अगर आप लगाएं महला अधिकारियों का वो भरती वायुसेना में है पर ये सबसे बड़ी बात है, आपने देखा होगा आज से कुछ साल पहले भरती वायुसेना में जो महला है, short service commission officer होती थी, तो अब हम permanent commission officer है मैं first batch थे, जब हमारे देश की first batch जब Indian Air Force ने सोचा कि उनको women को induct करना है मैं Air Force ही नहीं कहूंगी, मैं defense services of the country में कहूंगी कि जब पूरे defense forces ने सोचा कि women की induction करना है क्योंकि अभी तक सिरफ male oriented organization थी but 25 years back, they thought कि हम women को भी induct करेंगे, उस time 24,000 applications आई थी और Air Force को सिरफ 12 lady officers चाहिए थी, so I feel 24,000 लड़कियों ने अप्लिकेशन आई थी and सिरफ 12 लड़कियों ने उसमें selection हुआ था, so I think it was a big landmark और उन में से मैं थी, ours was a pioneer batch और मुझे बहुती इस मामने में गर्फ महसूस होता है कि मैं अपने देश को 25 साल से सर्फ करती आ रही हूं और करती रहूंगी पराम आपने retiremently है, आपको ऐसा होता था क्या कि उस समय शुरुवाती batches में आपको मतलब क्यूंकि बाकियों के लिए भी तो नई चीज थी, कि लड़की आ रही है, फॉज में आ रही है, हमारे वायुसेना में आ रही है तो थोड़ा और softly deal किया जाता था कि ज़्यादा मत करवाओ कुछ ऐसा कुछ फेस तो नहीं करना पड़ता है? बिल्कुल भी नहीं ट्रेनिंग जो है वो इतना आपको मजबूत कर देती है कि आपको पता है कि आप वो सब कुछ कर सकते तो आप किसी से expect भी नहीं करते कि आपके साथ में less than a standard का behavior आप से accept करें नहीं आपको कोई extra inch क्योंकि जब आए थे तो जो मेल हमारे कुलीक्स थे वो लोग थोड़े conscious हो गए थे क्योंकि बारा लेडी ओफसर्स कुनोंने अपने पहले कभी नहीं था उस समय लेकिन आप सियाचन में फ्लाइ करती हैं जी माँ ट्रांसपूर्ट पालेट जी सियाचन हेलिकॉप्टर पालेट क्योंकि अवाहां रहती भी हैं मैंने देखा था कितना मुश्किल है ये कुछ स्पेशल फीलिंग होती है वाहां पर क्योंकि आवाहां रहती भी हैं एक बार भी सियाचन बेस कैम पे रहके मुझे एक बार भी ऐसा नहीं लगा कि मैं कोई एलियन हुए कुछ अलग एंटिटी हुआ अगे लेकिन फिर पोस् और केरो ओयल डीजल सारे हलिपाद्स पर पुछाते हैं पहले पहले किया था तो कोई शौक हुआ था ने बिलकुल नहीं था अप्रेहेंशन था बट वो भी चला गया दूसरी सौटी तक मैं आप लोगों का भी चाहूंगी जानना क्योंकि देखिए एक तो होता है कि आप वायुसेना में हैं तो आप सोचेंगे कि आप विमान उड़ा रहे हैं लेकिन उसके साथ ही जो अडवेंचर का एंगल आ जाता है ना वो भी अपने आप में छोटा नहीं होता है इसलिए म आप सबसे भी आपके एक्स्पीरिंसेज और चाहूंगे कि आप सभी दर्शकों को बताएं I got motivated जब मैंने बहुत सारे बंदों को देखा है मतलब मैंन को जो skydiving करते हैं तो मेरे लिए all these men are an inspiration बट मुझे लगा कि मैं किसी पुरिष को inspire करूँ So that was a big change which I wanted to make in the country So that's when I said I should take it up So in 1999 में पहली बार मेरा jump हुआ है skydiving And how much did you do? I have 848 skydives 848 jumps Which is the most important of any girl in India Because India में ये sport अभी भी बहुत spread होना बाकी है And thanks to Air Force Air Force ही एक ऐसा organization है जिसने मुझे ये मुझे ये मुचा दिया है And it is still giving me that opportunity कि मैं इस चीज को continue करूँ And I have led the Indian women's skydiving team at the World Military Games And ma'am, आपका adventure थोड़ा सा different लेकिन adventure nonetheless मैं भी civil background से हूँ And NCC cadet थी और सोचती थी किसे दिन मुझे भी skydive करना है And it was a little adventurous streak था बच्पन से So I was shocked to go to the sea So I saw the advertisement for the Indian Air Force So I was attracted to the 6th number You know, you get to do a lot of adventurous activities also So that was one big attraction Definitely uniform as it is I always wanted मैं हमेशा uniform में आना चाहती थी So I went to mountaineering में थोड़ा proposal दिया कि एक छोटा expedition करते हैं फिर थोड़ा और बड़ा expedition करते हैं दिरे दिरे जब विश्वास बढ़ने लगा मेरे को अपने ऊपर और इंडियन Air Force को मेरे ऊपर It was all mutual तो फिर उन्होंने मुझे एक जिम्मेदारी दी जो की बहुत ही बड़ी थी कि पहली जो पहली बार जो महिलाएं हमारी Everest expedition के लिए तयार करना था तो उसके Everest expedition का मुझे deputy leader बनाया गया और एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी मेरे कंधों पे डाली उन्होंने और बड़े फकर होता है यह सोचके कि तीनों services में हमारी team थी सबसे पहले जो महिलाओं की Everest हमने attempt किया और फते हासिल करी एक होता है किसी को देखकर idealize करना और उसके बाद उस मिसाल को follow करना और खुद मिसाल बनने का मन करना वजे क्या थी कि वर्दी पहनना चाहाँ मेरे जो grandfather थे वो भी Royal Air Force में एक officer थे हाला कि मैं उनसे कभी नहीं मिल पाई बट एक inspiration उनके बारे में सुनके वहाँ से भी मुझे inspiration मिली और अपने जो फॉजी हैं उनको देखके भी inspiration मिलती है fighter pilot के बारे में कहा जाता है निकि उसको split second split second क्या होता है मेरे बोलने से भी पहले है वो अपनी कभी-कभी सोच के tension होता है होता था कि यह जो decision में आपकी उम्र कितनी होई अभी 24 में कई लोग तो फैसला नहीं ले पाते हैं कि हमें करना क्या है अपनी life के साथ और इनके हाथों में उस समय देश की किस्मत रहती है कि अगर मान लीजिए एक ऐसे conflict situation में आप हैं जहां पर आपको वो फैसला लेना है मैं वो फैसले वाली वाले आंगल पर आपसे जानना चाहूंगी आप बलकुल सही कह रहे हैं कि decision जो हमको लेने होते हैं वो बहुत ही fast लेने होते हैं और being a mc-21 bison pilot ये दुनिया का सबसे तेज रफतार से लेंड करने वाला बलकुल तो ये कम होते हैं लेकिन जो हमने लेकिन जो होते हैं एक टृफ ऑपा य कोंदो यहा लेकिन जो हमने ट्रेनिह उते हैं तो ओवे नियू हमी आना है द्ल्कॉकिट यंदे उपाइर ए प्र morph bottom जब यह लड़ाईयां लड़ रही थी कि अभी लंबा हम रहेंगे, हम भी लंबी सर्विस करेंगे भई हम एफोस में, तब सोचा था कि फाइट पाइलेट एक अकेली लड़की आएगी आज से कई साल बाद? जब जॉइन किया था तब बिल्कुल नहीं सोचा था कि शायद ऐसा कभी होगा, पर साथ में तब हमारे फर्स्ट पाइलेट कॉस, विमन कॉस वो शुरू हो गया था, और एक रहा खुली थी ट्रांसपोर्ट और हलिकॉप्टर के साथ में उम्मीद थी कि जरूर आगे जाके कुछ ना कुछ होगा, अल्ली तिंग इसको आने में थोड़ा वक्त जरूर लगा, पर आये इसकी बड़ी खुशी है, और वो खुशी हम सभी को है, भारत देश में तो है ही, भारती वायू सेना में सारी महिलाओं को, सारे क्यों महिलाओं अकेले, सारे अफसरों को, सारे सा देखके बाकी और जो यंग चिल्डरन है, बच्चे हैं, वो मूटिवेट होते हैं, वो देखके और जादा अच्छा लगता है, ये जरूरी है ने कि जो खिलोने हैं बच्चों के हाथों में, उनका स्टीरियोटाइप बदलने की जरूरत है, जरूरी नहीं है कि जो पिस्त आप अपने बेटों को समझते हो, जादर हो सकता है उससे बहतर हूँ, ये कहने का चाहूंगी, कि जब पच्चेस साल पहले, जब एरफोस ने इंटर्डूस नहीं करा था, तब लड़कियों के लिए जादा ऑप्शन्स करियर के नहीं थे, आज की लड़कियां फॉर्चने है, जादा से जादा डॉक्टर बन लिजे, इंजिनियर्स भी अब हाए हैं, उस ताइम में ये अड़िस्मेंट आना, और हम 12 पाइनियर्स, जब हम भरती हुए, हमारे कंदों पे बहुत बड़ा भार था, क्योंकि हम लोग एक रास्ता खोल रहे थे, हमारा एक एक्स्पेर अगर हम रास्ता खोलेंगे, तो बाकी लड़कियां, ये रास्ते के, जो रास्ते को रोशनी दिखाती चलती गई, बढ़ती चलती गई, अकाडमी में, हमारे एरफोस अकाडमी में, जो भी एक बैच पास आउट होता है, वो एक कैन्वस होता है, जैसे कैन्वस की उपर ब्यूटफुल कलर्स लगने शुरू हो जाते हैं, ये सब कैन्वस के ब्यूटफुल कलर्स हैं, जो हमारी एरफोस को और भी ब्यूटफुल rainbow की तरह colors देते हैं मेरी बिट्या सिरफ 4 महीने की जब मैंने join back किया और 6 महीने तक जब थी तब तक मैंने flying भी वापिस शुरू कर दी थी वो conceive भी तब हुई थी और मुझे पता तब चला था जब हम Cargill Warp पे detachment पे थे मतलब अब fly कर रही थी उस दौरान और इनसान सोचता है कि सबकुछ हमारे हाथ में हैं हमारे हाथ से उपर बहुत सारी चीजे हैं तो मैं कहते हूं Indian Air Force भारती वायोसेना से अच्छी कोई जगा ही नहीं है एक personal experience बताना चाहूंगी मैं कि मैं एरनाॉटिकल एंजिनियर हूं और fighters पर ट्रेंड हूं मेराज 2000 तो जब ट्रेनिंग के बाद जब पहली बार मैंने squadron join किया तो आसपास की ही लोगों ने मुझसे बुला कि आप कैसे कर पाओगे क्योंकि उस दौरान बहुत सी महिला अधिकारी नहीं select होते थे fighter squadrons में तो मुझे काफी लोगों ने बुला कि आप कैसे cope up कर पाएंगे विकाज अगर एक flight prepare करनी पड़ती है एक sortie के लिए morning में अगर 6 बजे उडान लेनी है उस aircraft को तो सुबह 3 बजे हम लोग जाते हैं तीन बजे जाके आप जो आपके men हैं आपके नीचे जो काम करते हैं उनको briefing देते हैं aircraft को बाहर निकाला जाता है it's a very hectic thing पूरा दिन आप लगे रहते हैं पूरे काम में night flying के लिए आना है आपको अंदेरा होने के बाद तक भी और हमने आज तक पर दिखाया था रूटीन और unbelievable routine है तो उनको मैंने बोला कि ठीक है आप मुझे कुछ time दीजे फिर इस चीज का मैं आपको जवाब दूँगी और कुछ time बात जब वो मैंने अपने ले एक मुकाम हासल किया और अपनी जगा वहां पर सेट अप कि एक बनाया मैंने अपनी आइडेंटिटी तब उन्हीं लोगों ने आके मुझे congratulate किया तो it felt very nice and at least मैंने इतना सोचा कि एक थोड़ा सा मेरा contribution रहा महिलाओं को आगे बढ़ाने का कि जिन लोगों को मुझ पर डाउट था जिन लोगों को लग रहा था कि मैं कैसे cope-up कर पाऊंगी वो थोड़ा सा मैंने चेंज किया क्या फिजिकल ट्रेनिंग सेम है बिल्कुल बिल्कुल आपको मैच करना है अपने को एक सेम Carmen G जा मैं टुड़ा एड़ करना चाहूंगी हमारा पूरा ट्रेनिंग साथ में होता है बिल्कुल एक जैसा होता है और जब कुश्बू जहाज में बैठती है, मैम अपने डेस्ट पर बैठती है, जब सेलेक्शन करनी होती है, तो ये जेंडर चीज़, ना जहाज को पता होता है, ना मेरे पैरेशुट को पता होता है, और जिस जमीन पर हम चलते हैं, किसी को पता नहीं होता है, ये जितने भी नन लिविंग तिइंग्स को पता ही निई चलता है कि यह लडगाय की लड़की चीने के दो द़रान जो पुनिश्यमींट्स होते हैं. समांदे पुछ र čॉ सब से जार्चौरईं उन्होंने का है हां समें होता है लगता अगलती एक ने करें तो सब को मिलेगा कि आगे से अगला जो बंदा है वो गलती ना करें और वो बहुत ही वो जो मॉमेंट्स आप जो अकाडमी में द्यूरिंग ट्रेनिंग अपने कोसमेट्स के साथ में जीते हो वो जिन्दगी भर की यादे हैं बहुत बहुत धन्यवाद मतलब जितनी खुबसूरती से आप सबने अपनी बातों को रखा है वाकई कहते हैं कि सपनों को उडान सपनों को पंक लगना पंक खुलने दो उसके उडने दो अब वायू सेना से बहतर कौन समझा सकता है इन बातों को इसलिए जब अंतराश्ट्रिय महला दिवस पर हम यहाँ पर आये हैं उन सशक्त महलाओं के साथ जो आपको बता रहे हैं कि सशक्ती करण का मतलब दरसल क्या है और मुझे वो बात बहुत अच्छी लगी कि नमक आपने भी खाया है जो महलाएं है उन्होंने भी खाया है तो अगर आप फौज में भी भरती होना चाहते हैं और उस तरह से कर्ज उतारना चाहते हैं तो देखिए फौजें तयार है आपके लिए और रास्ता इन्होंने तय कर दिया है अभी के लिए इतना ही आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद